तो दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मेरा नाम है वरुण और हम बात कर रहे हैं यहाँ कॉलेजेस के कंपैरिजन की। जी हाँ, रिव्यूज के तौर पे आज हम लेके आए हैं career point university, जो Kota राजस्थान की फेमस प्राइवेट university है और अच्छा नाम है इस कॉलेज का। जी हाँ, तो चलिए अगर आप चाहते हैं यहाँ एडमिशन लेना तो क्या है इसकी पूरी की पूरी डिटेल जानकारी के लिए लास्ट तक देखना है वीडियो। दोस्तों पे शेयर जरूर कर देना ताकि उनका भी भला हो जाए और चैनल सब्सक्राइब कर लेना है ताकि पूरी जानकारी सीयूईटी के लिए आपकी फ्यूचर से जुड़ी हर एक कॉलेज की यही मिलने वाली है। सबसे पहले आइए स्टार्ट करें भैया career point university Kota Rajasthan के बारे में। तो ये अपने आप में एक बहुत अच्छा क्वालिटी एजुकेशन देने वाली इंस्टीट्यूशन है, university है। 25 साल कंप्लीट लगभग ये कर चुके हैं अपने इस समय काल के। और इनके कॉलेजेस वगैरह अगर देखें तो दो university है सपोर्टिंग university, इनकी पांच स्कूल्स हैं केजी से ट्वेल्थ के, तीन रेजिडेंशियल स्कूल कैंपस हैं और कोचिंग ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट और कंपनीज तो हैं ही इसके career point हाँ university के। बहुत बढ़िया, देख लीजिए हाईलाइट्स की बात करें तो 2012 में स्टैब्लिश हुआ है, प्राइवेट university है और राजस्थान university के नाम से एफिलिएशन इनको मिला है राजस्थान university से। दो ब्रांचेस इनकी तो Kota में है, हमीरपुर में है और अल, आलनिया राजस्थान में ये इनकी लोकेशन स्टैब्लिश्ड है। बी वेबसाइट की बात करें तो सीपीयू यानी career point university Rajasthan dot I N ये इनकी university है। 50 एकड़ में फैला ये कैंपस है और एक्रेडिशन इनको यूजीसी से भी मिला हुआ है, एनसीटीई से, से एआईसीटीई से, हाँ, और पीसीआई, बीसीआई सबसे, बार काउंसिल ऑफ इंडिया, इन सबसे इनको एफिलिएशन मिला हुआ है। सीपीयू क्यों, क्या बोलती है सीपीयू? सीपीयू कह रही है कि भैया देखो ये ग्रोथ है इस प्रकार से career point university की, जो यहाँ पे स्ट्रॉन्ग एकेडमिक लेगेसी करियर बना सकता है, साथ ही साथ एक्सेलेंट टीचिंग की और लर्निंग की इनकी व्यवस्था है, एक्टिव स्टूडेंट लाइफ है, एकेडमिक सिस्टम है, फ्लेक्सिबल करिकुलम है। इसके अलावा यहाँ पे ब्रांड कैंपस तो बहुत शानदार है, लाइफ अच्छी है, स्ट्रॉन्ग फोकस ऑन एम्प्लॉयबिलिटी की, इंडस्ट्रियल इंटीग्रेशन है, ग्रेट लर्निंग है और learning beyond classroom life, skill development के साथ साथ यहाँ state of the art campus and facilities, ये तमाम फैसिलिटी के कारण व्यक्ति सीपीयू को चुनना प्रेफर करता है। भाई अब अच्छी चीजें हैं सारी तो क्या कर सकते हैं, आदमी चुनेगा ही, बिल्कुल अच्छी बात है। एकेडमिक सिस्टम की बात करें तो देखो भैया इंटरडिसिप्लिनरी फ्लेक्सिबल करिकुलम है इनका, प्रोजेक्ट इंडस्ट्री इंटीग्रेशन है, learning beyond classroom, active student life, साथ ही साथ क्रेडिट बेस्ड एकेडमिक सिस्टम है। तो ये सारी व्यवस्थाओं के कारण स्टूडेंट सबसे पहले इस पे अप्रोच मारते हैं। क्यों मानना ही पड़ेगा। टीचिंग और लर्निंग की बात करें तो भैया लर्निंग के गेस्ट लेक्चर्स आते हैं, प्रोजेक्ट वर्क्स होते हैं, क्विज और एग्जाम्स हो गए, असाइनमेंट है, केस स्टडी है, इंस्ट्रूमेंटेड फीडबैक, साथ ही साथ role play exercise, classroom studies, ये सारी प्रकार से चहुमुखी 360 डिग्री यहाँ पर क्या होती है, पढ़ाई होती है इस प्रकार से, जो कि हर कॉलेज में होती है। ठीक है।
रिसर्च एंड इनोवेशन में भी इन्होंने बहुत अच्छा काम किया हुआ है। क्या काम किया हुआ है कि इनने फाइनेंशियल सपोर्ट हो गया, फाइल पेटेंट वर्क के लिए सारी व्यवस्था इनने करवा के रखी हुई है। और राजस्थान की university है तो थोड़ा सा तो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी पे वर्क करते ही हैं। तो यहाँ पर आईपीआर सेल भी है जो कि एस्टैब्लिश्ड किया गया है university के द्वारा, ताकि यहाँ एलुमनाई के इंटरेस्ट के मैटर्स को क्या है, हाँ, गड़बड़ ना किया जा सके। आईपीआर सेल के तौर पर यहाँ ग्रास रूट इनोवेशन को महत्व दिया जाता है। फ्लेक्सिबल एकेडमिक सिस्टम है, क्या क्या है, प्रगति, ये programme for advance growth and training intern, ये इसका फुल फॉर्म है। और ये आपको क्या करता है, पर्सनालिटी डेवलपमेंट में सहयोगी है। स्ट्रॉन्ग मेंटर, जिसको मेंटी प्रोग्राम बोला है, और ये वन बाय वन बच्चों के लिए काउंसलिंग प्रोवाइड कराता है। वीकली बेस्ड क्लासरूम है, नेट, सेट, गेट, जीआरई, जीमेट, इन सब कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी भी यहाँ करवाते हैं। एडिशनल यहाँ जनरल स्टडीज वन एंड टू सब्जेक्ट हैं, ताकि आपको आईएएस, आईपीएस और जो भी बाकी के एग्जामिनेशन है वहाँ के स्टेट सीडीएस के हो गए, एचएस के हो गए, डिफेंस और अदर गवर्नमेंट एग्जाम, इनकी तैयारी भी कराई जाती है। कहाँ, इसी university में, करियर पावर university में, career point university में। तो भैया अच्छी बात है। प्रोजेक्ट है, इंडस्ट्रियल इंटीग्रेशन है, तो प्रोजेक्ट हो जाते हैं, लर्निंग एक्सपर्ट लेक्चर्स भी होते हैं, वर्कशॉप हैं, कॉन्फ्रेंसेज हो जाती हैं, ओरल प्रेजेंटेशन है, सारी तमाम व्यवस्थाएं हैं, क्रेडिट बेस्ड एकेडमिक सिस्टम है और स्टूडेंट लाइफ तो अच्छी है ही। तो भाई फ्लेक्सिबल करिकुलम है, तो सारी ये तमाम व्यवस्थाएं हैं यहाँ कॉलेज में। और भैया no year back, fast track examination, supplementary papers, कोई ईयर बैक का सिस्टम नहीं होता तो और बढ़िया। जब एज अपनी साल बर्बाद नहीं हो रही तो लोग जल्दी कर लेते हैं। Skill employability enhancement programme, SEEP जिसको कहा जाता है, ये कम्युनिकेशन स्किल हो गई, पर्सनालिटी डेवलपमेंट हो गई, इन पर फोकस करते हैं, बच्चों को थोड़ा सा फायदा मिले। साथ ही साथ यहाँ life project, life management project और टेक्निकल प्रोजेक्ट के साथ ये बच्चों को कराते हैं एजुकेशन, तो बच्चे थोड़ा सा और ग्रो कर पाते हैं अपने आप में, स्किल्स को ग्रो करते हैं, निखार आ जाता है। लर्निंग बियॉन्ड क्लासरूम की बात करें तो उन्नत भारत अभियान है, मिलिट्री ट्रेनिंग विंग है, एनएसएस है, ये आपको और क्लासरूम के बाहर पढ़ाई का मौका, अलग अलग आपको स्किल सिखाते हैं, जो कि अच्छी चीज है। इसके अलावा यहाँ पे डिपार्टमेंट और कोर्सेज की बात करें तो अंडर ग्रेजुएशन, पहले तो इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी में BTech, BTech in AI machine learning, BTech in data science, BTech in MTech, BTech हाँ मतलब एमटेक और एमबीए, बीटेक लेटरल एंट्री भी होती है, पॉलिटेक्निक डिप्लोमा, एमटेक, पीएचडी, ये सारे प्रोग्राम करा रहे हैं। मतलब अंडर ग्रेजुएशन से लेके पोस्ट ग्रेजुएशन, डिप्लोमा, सर्टिफिकेट, सारे कोर्सेज करा रहे हैं पीएचडी तक के। कहाँ पे, इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी में। साथ ही साथ कंप्यूटर एप्लीकेशन में BCA, BCA in data science, BSc IT, MSc IT, MCA, MCA data science, PGDCA, यानी डिप्लोमा से लेके अंडर ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन तक के प्रोग्राम ये कंप्यूटर एप्लीकेशन में करा रहे हैं। इसके अलावा देखें तो लाइब्रेरी साइंस में B lab, M lab, basic applied science में BSc, MSc, MPhil, PhD education में बीएससी, बीएड, एमए, पीएचडी, साथ ही साथ एग्रीकल्चर में बीएससी एग्रीकल्चर हो गया, एमबीए हो गया, एमएससी, पीएचडी, सारे कोर्सेज ये करा रहे हैं अलग अलग डिपार्टमेंट्स के, तो कहां दिक्कत है। कॉमर्स की बात करें, मैनेजमेंट की बात करें, B com, B B A, B की, BBA in data analytics, visualisation, BHA bachelor of hospital administration, BBA, MBA integrated programme, MBA, MBA data analysis, analytics और सारे सारे पीजीडीएम सारे कोर्सेज ये कराते हैं पीएचडी तक के। तो ये सारी व्यवस्थाएं आपको यहाँ अलग-अलग कोर्सेज में, ये बिल्कुल बेसिक लेवल से यानी कि डिप्लोमा कोर्सेज से लेके सर्टिफिकेट से लेके यूजी, पीजी और पीएचडी तक के प्रोग्राम करवा रहे हैं। वोकेशनल स्टडी में B voc, advance diploma, diploma हो गया, आर्ट्स ह्यूमैनिटी में बीए, एमए, एमएसडब्ल्यू, पीएचडी और लीगल स्टडीज में बीबीए, एलएलबी, एलएलबी, एलएलएम, पीजीडीएल और पीएचडी तक के प्रोग्राम्स कंडक्ट कराते हैं। तो बढ़िया। हेल्थ और अलाइड साइंस में भी D pharma, B pharma, M pharma, BPT, BSc public health, MPT, BSc इन बहुत सारी चीजों में देख लेना, <clears throat> ठीक है। हाँ और क्या, तो ये सारी व्यवस्थाएं हैं। फीस की रेंज क्या है, तो फीस की रेंज बीस हजार से लेके एक लाख तीस हजार रुपए प्रति वर्ष तक के कोर्सेज टू कोर्सेज वेरी करती है कि आप किस कोर्स में जाना चाह रहे हैं। लेकिन हाँ अच्छी फीस है, ऐसी कोई बहुत ज़्यादा नहीं। बीस हज़ार अगर साल की कोई फीस ले रहे हैं, बी ए, बी ए की भी ले रहे होंगे, एम ए की, बी ए, एम ए की ऐसी कुछ फीस होती है, तो बहुत ख़राब नहीं है यार। तीन साल दो साल का कोर्स होता है, साठ हज़ार में आपके कोर्सेज हो रहे हैं, तो प्राइवेट university के हिसाब से तो कम फीस है, मैं सच्चाई बता रहा हूँ, क्योंकि हम और भी वीडियोस पढ़े हैं चैनल पे, आपने देखे होंगे कि फीस प्राइवेट यूनिवर्सिटीज ज़्यादा लेती हैं, उनके कंपैरिजन में तो अच्छा है। लॉट्स ऑफ स्कॉलरशिप भी ऑफर करते हैं, बहुत सारी स्कॉलरशिप हो गई, गवर्नमेंट की स्कॉलरशिप है, माइनॉरिटी की स्कॉलरशिप है और कैटेगरी वाइज बहुत सारी अलग अलग स्कॉलरशिप है। साथ ही साथ university की भी स्कॉलरशिप यहाँ पे दी जाती है अलग अलग कैटेगरीज में। Placement रिकॉर्ड ऐसे हैं कि तीन सौ पचास कंपनियां आती हैं, तीन सौ पचास से ज़्यादा कंपनियां, पच्चीस सौ से ज़्यादा बच्चे टोटल प्लेस होते हैं। साढ़े बारह लाख रुपए का हाईएस्ट पैकेज है, यानी बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है, लेकिन हाँ जैसी फीस है उसके हिसाब से तो अच्छा है। और दो दशमलव दो दो लाख एवरेज पैकेज है, यानी ढाई लाख का एवरेज पैकेज है, तो ठीक है, जैसा फीस वैसा वो स्ट्रक्चर है। यहाँ पे चौहत्तर स्टूडेंट एलपीए जो है वो फर्स्ट सेवेंटी फोर बच्चों का टू पॉइंट टू होता है, फर्स्ट ट्वेंटी पैकेज है थ्री पॉइंट फाइव और फर्स्ट, यार ये मेरे को ऐसा लग रही है कि ये गलत करने का है, है ना। ये यहाँ वन फोर्टी सेवन स्टूडेंट जो है वो बहुत ये कम होना चाहिए था, ये वन फोर्टी सेवन का टू पॉइंट टू है, है ना, फर्स्ट वन ट्वेंटी का इतना है और सेवेंटी फोर का इतना है, ऐसा होना चाहिए था, लेकिन ठीक है, अच्छी बात है। कहाँ कहाँ सेक्टर में इनके Placement होते हैं, तो सबसे ज़्यादा आप देखेंगे टेलीकॉम सेक्टर हो गया, B F S I, manufacturing हो गया, C S I T, logistic, F C M, education lab, तो ठीक है, बढ़िया है Placement, लेकिन बहुत अच्छे रिकॉर्ड्स Placement के मुझे लगे नहीं, सच्चाई ये है, ठीक है। Internship also provided various institute and organisation like I I T, I I M, L N T, इन सारी जगहों पर इंटर्नशिप और इन सबसे संबंधित इनके एम ओ यूज होंगे तो वहाँ ये आपको क्या कराते हैं, इंटर्नशिप करवा देते हैं। लेकिन अगेन बहुत अच्छा यहाँ व्यवस्था है, प्राइवेट कॉलेज के हिसाब से फीस भी कम है। हाँ देखो यार, कई बार हो जाता है Placement बहुत अच्छे रिकॉर्ड्स नहीं होते, लेकिन ना से तो अच्छे हैं Placement के रिकॉर्ड और आपको प्राइवेट university में मौका मिल रहा है काम करने का, बाकी आप पे डिपेंड करता है सारी चीज़ें, ठीक है। चलिए ये हुई सारी बात। यहाँ पे ट्रेनिंग Placement, हाँ टीएनपी सेल होता है जो कि आपको ट्रेनिंग और Placement कंडक्ट कराता है। कोऑर्डिनेशन इनसे करते रहिए। अगर आप university में जा रहे हैं तो पहले थोड़ी सी पकड़ बना लीजिएगा, तो तीन साल का समय रहता है, तो शुरुआत में आप थोड़ा सा टीएनपी में जाएंगे तो आपके अच्छे चांसेस हैं यहाँ अच्छा काम होने के, प्लेसमेंट्स के, और ट्रेनिंग वगैरह आप कंटिन्यू करते रहिएगा ताकि आपको अलग अलग स्किल डेवलप होती रहे, ठीक है। बाकी तो बहुत अच्छी बात है। यहाँ फैसिलिटीज़ की हम बात करें तो फैसिलिटीज़ तो प्राइवेट university है तो बहुत सारी hostel facility, mess, cafeteria, ATM, sports facility, gymnasium होगा, ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी, वाईफाई एक्सेस होगा। तो ये तमाम फैसिलिटी जो है वो आजकल हर एक कैंपस में आपको मिलेंगी। तो ये देखो हॉस्टल अच्छा है, ट्रेनिंग Placement सेल, कैफेटेरिया की मेस, और भैया मल्टीपर्पज़ ऑडिटोरियम हो गया, एडमिनिस्ट्रेटिव ब्लॉक हो गया, स्पोर्ट्स फैसिलिटी है। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिल जाती हैं। स्पोर्ट्स फैसिलिटी में फुटबॉल है, क्रिकेट ग्राउंड है, हेल्थ क्लब्स हैं यहाँ पे, art court, basketball, tennis, volleyball court, indoor games facility है, और कौन कौन से जैसे टेबल टेनिस, चेस, कैरम इत्यादि, वो तो सब जगह होता है। तो ये सारी व्यवस्थाएं हैं, स्पोर्ट्स की व्यवस्थाएं हैं, सारी चीज़ें। एकेडमिक फैसिलिटीज़ में आप देख ही रहे होंगे, थ्योरी क्लासरूम है, नॉलेज लैब्स हैं, तो लैब्स होंगी ऑब्वियसली बात है। साथ ही साथ प्रैक्टिकल लैब्स हैं, कंप्यूटर लैब्स हैं, जो कि ज़रूरी है क्योंकि कैंपस में इतने सारे कोर्सेज ऑफर होते हैं तो उनके लिए अलग अलग लैब्स होनी चाहिए। इंग्लिश लैंग्वेज लैब है, लाइब्रेरी है, जहां भैया हाँ ये सारी बुक पढ़ सकते हैं होंगी यहाँ पे। एकेडमिक फैसिलिटी में क्लासरूम, लाइब्रेरी, ई लाइब्रेरी, लेबोरेटरी, यार ये चीज़ें मैं क्यों ही बता रहा हूँ क्योंकि ये तो सभी जगह होती हैं, इसमें कोई नई चीज़ है नहीं, कुछ एक्स्ट्रा इनने एडिसिव कर दिया हो। अदर फैसिलिटीज़ ज़रूर देख सकते हैं कि स्टूडेंट वेलफेयर के लिए है, अम्यूनिटी सेंटर है, हॉस्टल तो सबके लिए, मतलब हर कॉलेज में नहीं होता लेकिन यहाँ है। गेस्ट हाउस है, cafeteria, mess, transportation, medical fitness centre, art and culture centre, sports, yoga, xerox, courier, shopping, यार ये तो सभी जगह होती हैं सारी चीज़ें, तो कुछ नया नहीं है, एक आध चीज़ छोड़ दें तो, है ना। रिव्यूज़, चलो ये सच्चाई बताएगा, ये वहाँ के बच्चों के रिव्यूज़ हैं जो वहाँ जा चुके हैं। तो इंफ्रास्ट्रक्चर इज गुड, वो अच्छी चीज़ है, वो तो प्राइवेट कॉलेज का होता ही है, हाँ ये बात तो मैंने भी बोला, सही है। वैरायटी ऑफ कोर्सेज ऑफर्ड, ये भी सही है, अलग अलग कोर्सेज आपको मिल जाते हैं अलग अलग फील्ड में, बहुत बढ़िया। Placement और ऑल्सो सेटिस्फैक्टरी, हाईएस्ट पैकेज इतना ज़्यादा है नहीं, पर नंबर ऑफ स्टूडेंट प्लेसेस हो गए, ठीक है, सच्चाई है यार। देखो यार हाईएस्ट पैकेज हमने देखा बारह लाख के आसपास का है, तो बहुत अच्छा पैकेज नहीं है, लेकिन अगेन यहाँ ऑन एन एवरेज पैकेज ढाई लाख के आसपास है, जो बच्चों की फीस बहुत सारे कोर्सेज में नहीं है, तो ठीक है। Placement इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसके बाद बहुत सारे बच्चे तो और हायर एजुकेशन कर लेते हैं। Placement rate is also good, ठीक है। university हैज टू ब्रांचेस, वो भी अच्छी बात है कि दो ब्रांचेस हैं। Some academic practice is very good and unique. Location is also good. Transport facility also provided. फालतू की चीज़ें, ठीक है। ये अच्छे रिव्यूज़ हैं, यानी इनने खराब चीज़ तो कोई बोली नहीं है, तो मैं बोल देता हूँ भैया खराब चीज़ क्या है, कुछ खराब नहीं है। खराब, अच्छे और बुरे, ये सारे आपके ऊपर डिपेंड करते हैं। सच्चाई ये है कि आप जब तक जाएंगे नहीं तब तक चीज़ें आपको क्लियर नहीं होंगी। चाहे प्लेसमेंट की बात करें, सेटिस्फैक्टरी है कि अच्छे हो सकते हैं, वो बारह लाख का पैकेज आपका भी हो सकता है और ढाई लाख का पैकेज भी आपका हो सकता है। मेहनत तो आपको भी करनी पड़ेगी। कॉलेज अपनी तरफ से सारी व्यवस्थाएं कर ही रहा है, सारी की सारी। प्राइवेट university में एक तो अच्छा होता है, इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा होता है, फैसिलिटीज़ अच्छी होती हैं, फीस वो उस हिसाब से बहुत ज़्यादा चार्ज कर नहीं रहे, तो सारी चीज़ें अच्छी है मुझे जो लगता है। बाकी आप बताइए, कोई और डाउट बचा हो तो एक बार कमेंट ज़रूर करिएगा ताकि हम इस चीज़ को और रिजॉल्व कर पाएँ। बाकी दोस्तों में शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए, चैनल सब्सक्राइब करना है ताकि ऐसे रिव्यूज़ आपको मिलते रहें इसी चैनल पर, हर एक कॉलेज के और फ्यूचर को आप अच्छा बना सके। तो मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।
I hope you like this video. For more such videos, keep watching our channel.
And do not forget to like, share and subscribe.